सो नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप एंड्रॉयड मोबाइल यूज़ करते हैं और उसके अंदर आप hotstar यूज़ करते हैं और hotstar पर आपको कुछ इस तरह से एरर देखने को मिलता है, something went wrong please try again. अगर आप अपनी hotstar को यूज़ नहीं कर पा रहे हैं, बार बार आपको यही एरर देखने को मिलता है जब भी आप ओपन करते हैं, तो आज की वीडियो आपके लिए ही है। आज की वीडियो में आपको डिटेल में बताने वाला हूं कि इसका सॉल्यूशन क्या है। यहां पर तीन से चार मैं सॉल्यूशंस आपको बताऊंगा। अगर आप उनको अप्लाई करेंगे तो आपकी प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगी। हो सकता है जो मैं पहली सॉल्यूशन बताऊं उससे ही आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए या फिर एंड वाले सॉल्यूशन से हो, तो इसलिए वीडियो के एंड तक बने रहिएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आती है वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो आप ध्यान से देख लीजिएगा, Something Went Wrong का ये एरर है, कैसे इसको हटाना है मैं आपको बता देता हूँ। ये आपकी hotstar एप्लीकेशन है। तो आपको सबसे पहला काम क्या करना है गाइस, सबसे पहले तो आपको प्ले स्टोर पर आना है और यहाँ पर आपको hotstar को सर्च करना है। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर मैं hotstar सर्च कर लिया है। अब यहाँ पर आपको दो ऑप्शन देखने को मिल रहे हैं, अनइंस्टॉल और ओपन। अगर आपको ओपन की जगह पर अपडेट लिखा मिले तो उसको अपडेट कर लें। जैसे ही आप अपडेट कर लेंगे आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। कई बार होता क्या है, टेक्निकल इशू होने की वजह से आपको ये प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है, तो आपको अप टू डेट रखना है अपने hotstar को। जैसे ही अपडेट कर लेंगे प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। Then उसके बाद आपको डायरेक्टली यहाँ से बैक आ जाना है। अब बैक आने के बाद आपको सेकंड काम करना है, सेटिंग में आना है। सेटिंग में आने के बाद आपको स्क्रॉल करना है नीचे की तरफ और यहाँ पर ऐप्स पर क्लिक कर लेना है। Then उसके बाद यहाँ पर आपको मैनेज ऐप्स देखने को मिल रहा है, मैनेज ऐप्स पर क्लिक करिए। अब यहाँ पर आपको अपना hotstar को सर्च करना होगा। चाहे तो आप ऊपर से सर्च कर सकते हैं या फिर स्क्रॉल करके भी आप सर्च कर सकते हैं। तो हम यहाँ पर कर लेते हैं hotstar को सर्च। तो यहाँ पर hotstar आपको देखने को मिल जाएगा। ये आ चुका है hotstar. तो यहाँ पर इसको ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद कुछ इस तरह से आपको देखने को मिलेगा। ऊपर स्टोरेज का ऑप्शन सबसे ऊपर देखने को मिल रहा है, इस पर क्लिक करिएगा। अब नीचे क्लियर डेटा है, इस पर क्लिक करिएगा। सबसे पहले इसका आपको क्लियर कैच करना होगा गाइज। यहाँ से क्लियर कैच कर देते हैं। Then clear catch करने के बाद आप देख सकते हैं कैच इसका क्लियर जीरो हो चुका है। अब यहाँ पर क्लियर डेटा पर आइएगा और डिलीट ऑल डेटा, इसको क्लियर ऑल डेटा कर दीजिएगा। अब देख सकते हैं डेटा भी, यूजर डेटा भी अब जीरो हो चुका है। अब आपको यहाँ से बैक आ जाना है गाइज। अब मेनली कई बार प्रॉब्लम क्या फेस करनी पड़ती है, ये प्रॉब्लम आती है हमें इंटरनेट की वजह से। अगर आपको इंटरनेट की वजह से प्रॉब्लम आ रही है तो उसका भी सॉल्यूशन मैं आपको बता देता हूँ। ऊपर की तरफ आपको एयरप्लेन मोड देखने को मिलता है आपके मोबाइल में, तो एयरप्लेन मोड को आप अनेबल कर दें। एक बार ऑन करेंगे आप देख सकते हैं ऊपर से नेटवर्क्स आपके चले जाएंगे। अब आपको यहाँ पर दस सेकेंड तक इसको यहाँ पर अनेबल रहने देना है।
अब यहाँ पर 10 सेकंड होने के बाद आपको अपने एयरप्लेन मोड को हटाना है। अब आपके नेटवर्क्स वगैरह जो है रिफ्रेश होकर आएंगे और आपका अगर इंटरनेट से रिलेटेड प्रॉब्लम होगी वो भी सॉल्व हो जाएगी। अगर फिर भी नहीं होती है तो आप किसी से हॉटस्पॉट लेकर या किसी वाईफाई से कनेक्ट होकर चेक करें तो मेक श्योर कि आपकी प्रॉब्लम हंड्रेड परसेंट सॉल्व हो जाएगी। कई बार होता क्या है कि आपका मोबाइल डाटा नहीं चल पाता है किसी रीज़न से, तो आप जो है कुछ टाइम के लिए अपना हॉटस्पॉट या वाईफाई से कनेक्ट करके आप जो है इसको यूज़ कर सकते हैं। आपकी समथिंग वेंट रॉन्ग की प्रॉब्लम जो है आपको शो नहीं होगी। तो ये काम भी आप ज़रूर से कर सकते हैं। अब डायरेक्टली ये काम होने के बाद अब आप एक बार अपने फ़ोन को रिस्टार्ट कर लीजिएगा या फिर पावर ऑन ऑफ कर लीजिएगा। जैसे ये सब आप करेंगे, आप hotstar अपना ओपन करके देखेंगे तो आपको जो समथिंग वेंट रॉन्ग की प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी। जैसा कि आप देख सकते हैं hotstar मैंने ओपन करा तो यहाँ पर देख सकते हैं चालू हो चुका है। ऐसे ही आप भी जो है इसको यूज़ कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम फेस करनी नहीं पड़ेगी। सो गाइस बस आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye, take care, love you all.